Next question. Uh, question says a cylinder of uh, radius r and length L is placed in a uniform electric field E uh, parallel to the cylinder axis. Uh, सवाल ये है the total flux for the surface uh, of the cylinder will be given by, हमें बताना है कि इस पूरे सिलेंडर से कितना फ्लक्स बाहर निकल रहा होगा और हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। अगेन सिंपल सवाल है। सवाल कुछ इस प्रकार है कि ये आपका एक सिलेंडर है और आपने सिलेंडर को इस प्रकार ऐसे रखा हुआ है और ये आपकी electric field ऐसे बह रही है, इसी axis के अबाउट ऐसे ही करके आपकी electric field है और उस electric field को हमने ई नॉट कह दिया है। ये आपकी electric field है। हमें बताना है कितना फ्लक्स इसमें होएगा। तो इसको अगर हम सिलेंडर को कंसिडर करें, इसे हम डिराइव ही करना चाहें तो इसकी हम तीन सरफेसेस कह सकते हैं। मान लीजिए इस सरफेस को आपने ए कहा, ये वाली सरफेस आपकी बी है और ये वाली सरफेस आपकी सी है। तो हम जो फ्लक्स लिखेंगे यहाँ पे, हमें ये पता है कि जो आपका फ्लक्स होता है उसको आप लिखते हैं ई डॉट डी ए। तो यहाँ पे तीन सरफेसेस आएंगी। जब हम ई डॉट डी ए लिखेंगे तो हमारी तीन सरफेसेस बन जाएंगी। एक सरफेस होएगी ए, एक वाली बी और एक, एक काम करते हैं इसको एस लिख लेते हैं, एस इज एरिया, राइट। सो ये होएगा पहला, दूसरा और तीसरा, तीनों के लिए एरिया। नाउ यहाँ पे हम ई की वैल्यू तो ई लिखेंगे, पहले वाले केस में एरिया। अच्छा, यहाँ पे एक जो डेफिनेशन आपको पता होने की ज़रूरत है वो ये है कि area is a vector quantity और एरिया की डायरेक्शन हमेशा कहते हैं फॉर अ क्लोज बॉडी, हम हमेशा कहते हैं एरिया की direction is always radially outward, it's normal outward. तो उस केस में इस सरफेस के लिए ये एरिया की डायरेक्शन है, this is our area vector. इसके लिए ये आपका एरिया वेक्टर है और इसके लिए ये और ये इस डायरेक्शन में रेडियली आउटवर्ड, आउटवर्ड आपका एरिया वेक्टर है, राइट। सो पहले वाली सरफेस ए के लिए हम लिखेंगे ई डॉट डी ए, तो दोनों के बीच में हम क्योंकि डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं कॉस थीटा देखेंगे तो उनके बीच में एंगल आपका जो कॉस थीटा की वैल्यू आएगी वो वन आ जाएगी। सो माइनस ई ए हो गया आ, ये वाला, प्लस यहाँ पे आएगा ज़ीरो बिकॉज यहाँ पे आपका एंगल 90 डिग्री हो जाएगा, प्लस इस वाले सरफेस के लिए आएगा ई नॉट ए आपका एरिया, बिकॉज इसका एरिया और इसका एरिया बराबर होंगे एंड हेंस आपका फ्लक्स आ गया zero. So net flux through the surface आपकी वैल्यू ज़ीरो आएगी, राइट। एक और तरीका इसको करने का ये है कि क्योंकि आपके सिलेंडर के अंदर एनक्लोज चार्ज ज़ीरो है, so net flux Gauss law से ज़ीरो हो जाएगा। तो दोनों तरीकों से आप इसका आंसर देख सकते हैं। So answer will be zero, right. So option number D would be the right choice.